खुशियों के सावन को ये दिन लाता है, साल में सिर्फ एक ही बार दिन ये आता है।
दोस्तों इस प्रकार का Birthday status video create करके अगर दोस्तों आप लोग किसी के भी बर्थडे में विश करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को बताऊंगा कुछ इस प्रकार का आपको Birthday status video किस तरह से क्रिएट करना है। दोस्तों इस तरह का Birthday status video क्रिएट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा। एप्लीकेशन का नाम है KineMaster. अगर दोस्तों इस तरह का Birthday status video अगर आप लोग अगर खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर दोस्तों इस तरह का Birthday status video अगर आप लोग अगर मेरे से क्रिएट करवाना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर जरूर मैसेज करना, नहीं तो दोस्तों आप लोग इस नंबर पर ही कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, KineMaster ऐप को आपको ओपन करना है। KineMaster ऐप आप लोग जैसे ओपन करोगे आपका KineMaster इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, न्यू प्रोजेक्ट में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिक्सटीन टू नाइन रेशियो को सिलेक्ट करके रखने देना है। उसके बाद आपको नीचे क्रिएट में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक बार आपको बैक आ जाना है। आपको लेफ्ट साइड के मिडिल में एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और नीचे एडिटिंग में आना है। और आपको दोस्तों डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को दोस्तों फोर सेकंड या दोस्तों फोर पॉइंट फाइव सेकंड रख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको फोटो डिस्प्ले मोड को फिल स्क्रीन कर लेना है और आपको नीचे ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन 1.5 सेकेंड। इतना दूर हो जाने के बाद आपको यहाँ पर मीडिया ऑप्शन में चले जाना है और जाने के बाद यहाँ पर आपको कम से कम दोस्तों थर्टी सेकेंड वीडियो के लिए आपको दस से बारह फोटो ऐड करना है। फ़ोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आपको दिखने को मिलेगा। अगर दोस्तों फ़ोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फ़ोटो का साइज कुछ इस प्रकार से फ्रेम से छोटा हो रहा है तो आपको फ़ोटो में आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको फ़ोटो में क्लिक करना है और आपको दोस्तों यहाँ पर पेन एंड जूम के ऑप्शन में चले जाना है। जाने के बाद आपको दो उंगली से इस प्रकार से दोस्तों आपको फ़ोटो को जूम करना है, ठीक है। और दो उंगली से फ़ोटो को जूम करने के बाद आपको साइड में डबल लाइन आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको वीडियो के एंड तक सभी फ़ोटो को आपको जूम करने के बाद यहाँ पर आपने जो डबल लाइन में क्लिक किया था इसको आपको हटा लेना है और यहाँ पर आपको एंड पोजीशन में क्लिक करना है। क्लिक करके आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार से थोड़ा आपको जूम करना है। जूम करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसी प्रकार से वीडियो के एंड तक आपको एंड पोजीशन को जूम कर लेना है। करने के बाद आपको दोस्तों फोटो का मिडिल में जो आपको माइनस का साइन आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको गोल्डन लाइट ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको गोल्डन लाइट ट्रांजैक्शन इफेक्ट लगभग आपको छः मिलेगा। आपको दोस्तों एक एक करके सभी माइनस का साइन में आपको दोस्तों ये वाला golden light transaction effect video के एंड तक आपको ले चले जाना है, मतलब ऐड करते चले जाना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं फटाफट से वीडियो के एंड तक ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर लेता हूँ और दोस्तों ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको इस होम वाला आइकन में मिल जाएगा।
तो सभी आपको माइनस के साइन में दोस्तों आपको गोल्डन लाइट ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करने के बाद आपको दोस्तों फर्स्ट फोटो का लेंथ आपको क्या करना है, कुछ इतना दूर तक आपको कमा लेना है, ठीक है। और इतना दूर तक कमाने के बाद एंड पोजीशन में जाना है और इसका लेंथ इतना दूर रखना है और आपको फोटो में क्लिक करके सीजर वाला ऑप्शन में जाकर राइट साइड ट्रिम करना है। अगर दोस्तों आपका वीडियो का साइज़ थर्टी सेकेंड से कम हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट फोटो में क्लिक करना है और इस प्रकार से आपको थोड़ा लेंथ बढ़ाना है, ठीक है। मतलब दोस्तों थोड़ा थोड़ा सभी फोटो का लेंथ बढ़ाने के बाद इस वीडियो को आपको थर्टी सेकंड कर लेना है। दोस्तों वीडियो का लेंथ थर्टी सेकंड हो जाने के बाद आपको दोस्तों ऊपर आपको इस एरो में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ten eighty P sixty F S में आपको दोस्तों वीडियो को यहाँ पर सेव करना है, जो कि दोस्तों मैं पहले से ही वीडियो को सेव कर लिया हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद आपको दोस्तों ट्रांजैक्शन इफेक्ट को चेंज करना है। दोस्तों आपको फंड ट्रांजैक्शन में आना है और आपको दोस्तों थर्ड नंबर को सिलेक्ट कर लेना है, जो कि दोस्तों आपको ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट कहीं से डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं है, आपको KineMaster में फ्री में ही मिल जाएगा। ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको वीडियो के एंड तक इस प्रकार से आपको ऐड कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं वीडियो के एंड तक ट्रांजैक्शन इफेक्ट को चेंज कर चुका हूँ और दोस्तों फोटो में क्लिक करके आपको दोस्तों फोटो का विग्नेट भी इस प्रकार से आपको ऑन कर लेना है एक एक करके दोस्तों वीडियो के एंड तक, ठीक है। फोटो में आपको दोस्तों क्लिक करना है और आपको विग्नेट को ऑन कर लेना है। दोस्तों सभी फोटो का विग्नेट ऑन करने के बाद आपको लेयर ऑप्शन में क्लिक करना है और आपको इफेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा और बेसिक इफेक्ट में आके आपको ब्लर वाला इफेक्ट को ले लेना है और एक बार आपको बैक आ जाना है और आपको ब्लर को इस तरह से वीडियो के चार ओर करना है। सेटिंग ऑप्शन में जाके लेंथ को थ्री रखना है और करने के बाद आपको ब्लर में क्लिक करके इस प्रकार से वीडियो के एंड तक आपको ले चले जाना है। ले जाने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में और आ जाने के बाद लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन आपको दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद आपको टेम्पलेट वीडियो को लेना है। टेम्पलेट वीडियो लेने के बाद आपको यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में जाके फिल स्क्रीन करना है और आपको थोड़ा नीचे मिलेगा यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, ठीक है। और ब्लेंडिंग में क्लिक करके आपको दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रीन को सिलेक्ट करना है। एक बार दोस्तों बैक आ जाना है और फिर से लेयर ऑप्शन में जाके आपको इस मीडिया ऑप्शन में क्लिक करके इस बार एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेना है। दोस्तों ये वाला एक्सपोर्ट वाला वीडियो लेने के बाद इसका साइज़ आपको थोड़ा छोटा करना है। छोटा करने के बाद यहाँ पर आपको टेम्पलेट के अंदर जो आपको दोस्तों फ्रेम दिखने को मिल रहा है इसके साइज़ मुताबिक आपको ये वाला वीडियो को अच्छे तरीके से आपको बैठाना है, ठीक है। तो सिंपली से दोस्तों आपको बॉर्डर के लेंथ मुताबिक आपको इस वीडियो को इस तरह से आपको बैठाना है। इस प्रकार से दोस्तों आपको वीडियो को बैठाना है और आपको इस तरह से जूम कर लेना है, ठीक है। और जूम करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर इस थ्री डॉट में क्लिक करके इसको सेंड टू बैकवर्ड में क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर साइड में तीन फ्रेम दिखने को मिलेगा। यहाँ पर फोटो ऐड करना है तो फोटो लेने के लिए लेयर ऑप्शन में क्लिक करके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके कोई भी एक फ़ोटो को ले लेना है। फ़ोटो को लेने के बाद आपको नीचे क्रॉपिंग ऑप्शन में आ जाना है और इस प्रकार से आपको दोस्तों साइज क्रॉप करना है, ठीक है। और फोटो को मिडिल में इस प्रकार से बैठा लेना है और एक बार बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद इस प्रकार से आपको रोटेट करना है इसका साइज और रोटेट करने के बाद यहाँ पर आपको दोस्तों ऊपर आपको अच्छे तरीके से फ्रेम के ऊपर आपको ये वाला वीडियो को आपको बैठाना पड़ेगा।
और अच्छे तरीके से आपको दोस्तों वीडियो को बैठाने के बाद आपको फिर से इस थ्री डॉट में क्लिक करके इसको भी सेंड टू बैकवर्ड में क्लिक कर लेना है। और फ्रेम से बाहर अगर हो रहा है तो आपको दोस्तों क्रॉपिंग ऑप्शन की मदद से इस प्रकार से आपको एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों फोटो एडजस्ट करने में थोड़ा आपको टाइम लगेगा और आपको क्या करना है, फोटो एडजस्ट करने के बाद आपको फोटो का लेंथ कर लेना वीडियो के एंड तक। इसी प्रकार से दोस्तों आपको नीचे दो फ्रेम में और भी फोटो को ऐड कर लेना है। तो तीनों फोटो को अच्छे से एडजस्ट करने के बाद आपको स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाके आपको टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जिसके नाम से वाला Birthday video बना रहे हो उसका नाम आपको लिखने के बाद ओके में क्लिक करना है और डबल ए में जाना है, जो भी आपको फ्रंट स्टाइल यहाँ पर आपको बेटर लगता है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको ओके में क्लिक करके थोड़ा आपको जूम करके थोड़ा आपको रोटेट करना है और इस प्रकार से इस जगह पर आपको अच्छे तरीके से बैठाना है और आपको इसका लेंथ पकड़ के वीडियो के एंड तक आपको ले जाना है, ठीक है। और इस प्रकार से दोस्तों वीडियो के एंड तक आपको ले जाने के बाद आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में और एक बार आपको दोस्तों वीडियो को प्ले करके देख लेना है आपका वीडियो किस तरह से एडिटिंग हुआ है। अगर दोस्तों मेरे तरह एडिटिंग क्रिएट करने में अगर दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर इस वीडियो को पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना।